लेकिन अभी थोड़ी देर पहले ही एक तड़कता भड़कता poster देखने को मिल गया Sooryavansham.
यस।
क्या कहिएगा?
Sooryavansham एक तो Sooryavansham बहुत फेमस मूवी है जो हिंदी में अमिताभ बच्चन सर का कितना बड़ा सुपरहिट हुआ है। मेरी तरफ से बेस्ट विशेष है Sooryavansham जो कि पवन भैया की मूवी है और थिएटर में रिलीज़ होने वाली जल्दी।
हम्म।
उसको भी ढेर सारा प्यार दीजिए आपने बाकी पिक्चरों को दिया, बट प्यार दीजिए।
हम्म।
और मैं पवन भैया को यही बोलूँगा कि भैया हो सके जो भी आपके प्रोड्यूसर्स हैं, अगर निशांत भैया शायद प्रोड्यूसर हैं क्या, अगर निशांत भैया निशांत भैया प्रोड्यूसर हैं तो मूवी आने के पहले तक अपना एक्सपोजर थोड़ा कम कर दीजिएगा, दिखना public, like public go and watch the movie in theatres.
हम्म। हम्म, निशांत। हम्म। हम्म। बिल्कुल सही बात है। नहीं, ये क्योंकि आस्था सिंह इसमें नजर आ रही है, साथ में है,
अच्छा, नहीं poster में नहीं दिखा है।
poster में नहीं दिखा है लेकिन उसमें आस्था सिंह भी नजर आ रही है। नई हीरोइन का कॉन्सेप्ट लाया गया है, मतलब पुरानी जो हीरो एक्ट्रेस थे नई एक्ट्रेस को लाया गया है। क्या लग रहा है नए?
ये तो अच्छी, ये तो अच्छी चीज़ है।
हम्म,
देखो मैं जैसे मैंने बोला new talent and old talent होता है, ठीक है।
हम्म,
तो अगर न्यू टैलेंट को मौका दिया जा रहा है, Aastha is a very good artist, good dancer, तो उसको अगर इस मूवी में she is getting a chance in a movie and I hope कि उसने अच्छा काम किया हो, तो एक फ्रेश पेयरिंग भी देखने को मिलेगी।
हम्म, hmm, हम्म, हम्म,
तो चलो ये अच्छा चीज़ आया कि फ्रेश पेयरिंग देखने को मिला। भाई फिर बात जानते हो घूम के वहीं आ जाएगी।
हम्म,
जो मैंने फ्रेश पेयरिंग बोली वो मूवी के लिए है, लेकिन आस्था और पवन भैया के पता नहीं कितने गाने बम्पर हिट हो चुके हैं, तो पेयर तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं ना भाई।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर वही बात, ultimately we get into the same circle.
हम्म,
शेर, शेर के पीछे शिकारी, शिकारी के पीछे पुलिस, पुलिस के पीछे शेर, ये सब गोल गोल घूम रहे हैं।
हम्म, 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 हम्म।
वो बदलेंगे नहीं तो फिर नहीं बदलेगा।
क्या लग रहा है कि जिस तरीके से फिल, फिल्म फिल्में जो चलती है, जैसे खेसारी जी की जो फिल्म आई, क्या इसी तरीके का भौकाल बनेगा या फिर ये भी भौकाल नॉर्मल रह जाएगा?
भोकाल है क्या ये बताओ पहले।
भौकाल ये इन the sense कि फर्स्ट वीक में थोड़ा चला, फिर उसके बाद डाउन, या फिर आप कहिए कि हर जगह फिर से Pawan Singh दिखने लगेंगे फिल्म से पहले, तो हो सकता है फिल्म का ग्राफ थोड़ा थी हो जाए। ये ये जो पब्लिसिटी का जो मैटर समझ में भोजपुरी इंडस्ट्री में, वो समझ में नहीं आ पा रहा है फिल्मों को लेकर। एल्बम के गाने हिट हो रहे हैं, सुपर डुपर हिट हो जा रहे हैं, सौ मिलियन, दो सौ मिलियन, तीन सौ मिलियन। फिल्में पचास रुपए के सिंगल स्क्रीन में ऑडियंस नहीं आती है।
आप ध्यान दो, मरून कलर साड़ी एक गाना आया है फिल्म में, ठीक है, फिल्म का गाना है, आम्रपाली जी और दिनेश जी की मूवी गाना है।
हम्म, हाँ, हाँ, दिनेश जी फसल,
कितनी बड़ी गाना हिट हुआ, मूवी गाना है ना।
हम्म, हाँ,
फिर कंटेंट अगर आपका अच्छा है तो अपनी जगह बना लेगा।
हम्म, हम्म,
एक मूवी आई थी, मैं कैसे नाम भूल गया, लाल बाबू पंडित भैया ने डायरेक्ट की थी, फरिश्ते।
फरिश्ता, हम्म,
और फरिश्ता मूवी आप बताओ थिएटर में आपने देखी नहीं देखी, लेकिन जैसी उस वो ओटीटी पे आता है, मतलब यूट्यूब पे आया है, उस मूवी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए।
हम्म,
कंटेंट। और मैंने क्या बोला, वो फ्री में जब देखने को मिली ना, लोग पागल हो गए, पैसा दे के देखने नहीं गए, क्योंकि आप हमको फ्री में दिख रहे हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
I will not pay to watch you. ये बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, कोई कैलकुलेशन ही नहीं है।
हम्म।
दूसरा, अगर सब लोग इतनी ज़्यादा हायरिंग कर रहे हैं, आप लोग पीआर एजेंसी भी हायर करो।
हम्म।
लाइव आना एड प्रमोशन नहीं है, क्योंकि हम लाइव बहुत सारे भतेरे चीज़ों के लिए भी आते हैं। तो पीआर एजेंसी हायर करो, पीआर एजेंसी बताएगी इसको मार्केट कैसे करते हैं। होता है तो ठीक है, मैंने कहा छोटी मुँह बड़ी बात वाली बात है, बट मेरे से अगर पूछोगे तो मैं, मेरी जो सोच है, मेरा जो थिंकिंग, मैं यही बताता हूँ, आप वो करो ना, नहीं करोगे।
हम्म।
Bhojpuri is a music industry Niju, ये इंडस्ट्री म्यूज़िक वाली थी, ये पिक्चर की इंडस्ट्री थी नहीं।
हम्म। हम्म।
इसमें हीरो बड़े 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 मनोज भैया, दिनेश भैया, रवि किशन जी और ये सारे लोग ने एक फिल्म का ग्राफ बढ़ा दिया, फिर इंडस्ट्री बढ़ने लगी। लेकिन गाने ही गाने हैं, वही है और कुछ है नहीं इसमें।
हम्म।
और गानों से पैसा आता है तो गाना गाना कम नहीं करेगा आर्टिस्ट, याद रखो।
हम्म। हम्म। लेकिन इसी पे एक और ऐसी खबरें आ रही है कि अब खेसारी जी का रास्ता आपने तो छोड़ ही दिया, लेकिन Pawan Singh के तरफ आपका झुकाव ज़्यादा जा रहा है। सुनने में ये भी आ रहा है कि ब्लू बीट्स पे तैयारी चल रही है भाई Pawan Singh के गाने के लिए।
देखो, झुकाव मेरा सबकी तरफ है।
हम्म।
I want to work with everybody until unless कि मैं सबके, सब लोग मेरे साथ भी काम कर लें, तो अदरवाइज मैं I I want to work with everybody.
hmm. हम्म।
और मेरी जहाँ जहाँ बात हुई है सबके साथ तो काम होने वाला है
Pawan Singh
हंड्रेड परसेंट।
कब तक?
अभी तो वो बोल बम कर रहे हैं।
हम्म।
और एक चीज़ और बताता हूँ आपको, छः से सात बोल बम आएंगे इस बार पवन भैया के, रिकॉर्ड है, सोचो।
<laughs> ये अंदर की खबर आपको कैसे पता जी?
<laughs>
लगता है अंदर ही अंदर कुछ सेटिंग हो चुकी है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो आप इसके लिए तैयार रहिए। अब बोलिए वो आदमी जब छः सात बोल बम गाएंगे तो क्या होएगा?
खेसारी जी का कितना आ रहा है?
भैया का मुझे नहीं पता, लेकिन अगर हम लोग पुराने वाले फॉर्म की बात करें तो अगर पवन भैया सात कर रहे हैं तो हम लोग तो तीस करना चाहिए था, रेशियो तो ऐसा ही है। लेकिन अभी कितना कर रहे हैं मुझे खेसारी भैया का नहीं पता। बहुत टीम बहुत एकदम टाइट हो गई है, वहाँ से कुछ भी न्यूज़ बाहर नहीं आता भाई, हमारे तक तो नहीं पहुँचता।
हमारे पास भी नहीं पहुंच
<laughs> हाँ, तो इस चीज़ में टीम बहुत टाइट है।
लास्ट सवाल यही कहेंगे कि जितने भी ऑडियंस के दिमाग में जो खिचड़ी पक रही है, मतलब बहुत सारे सवाल है अभी भी, आ, हो सकता है इस comment के ऊपर कई लोग कहेंगे कि ससुरा तू ये काहे नहीं पूछा, हमको गरिया के हमको भी बोलेंगे कि तू Pawan Singh का की तरफ ज़्यादा सवाल कर रहा है या फिर ये कर रहा है।
जो लोग जानते नहीं हैं सच्चाई, जो लोग इस वाक्य को पूरा समझते नहीं हैं, सॉलिड और सटीक तरीके से फैंस के लिए।
तूने बहुत अच्छा बोला कि यार खिचड़ी खिचड़ी बनाए हैं तो खिचड़ी पे आप घी डालिए, पापड़ लीजिए, अचार लीजिए और खिचड़ी खा लीजिए।
हम्म। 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 हम्म।
खिचड़ी को ज़्यादा देर तक रखना नहीं, खिचड़ी ख़राब हो जाएगी, ठीक है?
हम्म।
तो प्लीज़ सैटरडे आ रहा है, कल सैटरडे है तो अगर ये सैटरडे को अगर आप लोग देख रहे होंगे, कल अपलोड करोगे तो कल अपलोड करोगे, कल सैटरडे है, सैटरडे को खिचड़ी खाना शुभ होता है, वो सारा खिचड़ी खाइए और मेरी दुआ है कि वो खिचड़ी पच जाए, आपको अनपच ना हो।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
बहुत ज़्यादा आपके दिमाग में गंद है तो खिचड़ी भी नहीं पचेगी। और बहुत देर से रोहित कुछ बोला, मैं उसका सुन लूँगा, तो आप अपने ऑडियंस से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
हाँ। तो भाई सिंपल सी बात है, जिन लोगों के दिमाग में अचड़ा कचड़ा चल रहा है तो वो भी जाके खुश होइए, एंजॉय करिए। comment यहाँ बॉक्स में बताइए कि आपको ये इंटरव्यू कैसा लगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।